आप पहले में बाद में, पहला आप बाद में में, ऐसा हम कर पाए, इसलिए आज प्रार्थना करते हैं, सब को बहुत-बहुत धन्यवाद, सब दूर-दूर से आते हैं, कल उड़ी पड़वा है, सब को नए साल की वधाई भी है, और हमेरे जिसका जिसका बड़े की बात हु फिर हमेरे चाउदा तारिक को हम सुबह में इधर एक महापुजा भी रखी है, हमेरे भुपेंद्र भाई के उसके, तो उनके लिए भी जो आप आए, त्रयो दसी निमित के पवई में ही रखी है, तो जो भी आना है वो आ सकते हैं, और पंदरा को स्वामिनान भगवान का प्रागट्य दिन है, और पंदरा को महापुजा चेंज होती है, तो सुबह में वो महापुजा चेंज करेंगे, स्वामिनान भगवान का प्रागट्य दिन मनाएंगे, और साम को बड़ा फंक्शन भी हम करेंगे महाराज का प्रगट्य और निलकंठ वर्णी मूर्ति का अमंत्रन है और आना हम महराज का प्रागट्य दिन अच्छी तरह से मनाएंगे, राम चंद्र भगवान का प्रागट्य दिन अच्छी तरह से मनाएंगे, और तीन तारिक से आठ तारिक तक, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, छे में, तीन में से आठ में, बच्चों का एक कैम्प रखा है यहां दस बजे से सामको पांच सुबह दस से सामको पांच बजे तक यह चिल्डर न केम्प रहते हैं और उसमें सब अपने बच्चों को यह कैम्प में बेजे एज सिक्स एर्स से तेरा एज तक फर्टीन, 13 years तक का एज का बच्चों के लिए यह एक केम प्रखा है उसमें बहुत सारी फेकल्टी विगेरे योगा विगेरे सब वेल्यू एजूकेशन विगेरे सब का प्रोग्राम बनता है आउटिंग का भी एक प्रोग्राम होता है छोटा तो सब को अपने बच्चों को उसमें सामिल होने के लिए उसका फोम हमेरे मादूर बेन, जयू बेन, आर्ति बेन उसके पास है तो जरूर से उसके पास से ले और अपने बच्चों को उसमें सामिल करें तो बहुत बहुत आनन्द होएगा और जितना सत्संगी के बच्चे आएंगे ने उतना ओर आनन्द होगा क्योंकि यहां उसका एक संस्कार भी मिलता है तो सब को इसके लिए प्रारतना है और हम अभी 15 तारिक को सब मिलेंगे महाराज के प्रागट्य दिन के उपर और 14 तारि सब को जे स्वामी नाराण सहिजान स्वामी महाराज की जेशान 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 स्वामी महाराज की जो सभी प्रसाद की बहन बड़ी बहन उसका बारा तारीकों है और हमारी उस्षाई यूती जिगना बहन उनका भी तेरा तारीक को प्रागाटी देरें उनसे दोनों को भी बहुत-बहुत बधाई पुझे बापु के आश्रिवाद लेते इसके पहले एक दो खास मादूरी बहन को प्रातना है जो दर्शना बहन यहां आये है वहले जो वशी भाई ने वह एनांस किया उनको पुषपार से आशिरवाद देते है पुझे बापु के आशिरवाद के पहले दो तिन सुचना है जरा सब द्यान से सुन लिजिए इस महने की पत्री का तैयार हो गई है ज्यादा तर आप सभी को मिल गई होगी जिनको भी नहीं मिली हो यह आए और नहीं मिली हो तो शार्दा बहन के पास जाकर कलेट कर ले उन के पास से लेकर आए बाल शिबीर और अरी 15 तारिक का जो प्रोग्राम है उसकी तो बात हुझे बरत भाई ने अभी बता दी है पवई मंदीर की और से हमारे मिना बहन संद बहन जो है उनको बहुत उस्सा है ठाकर जी की सेवा के लिए द्विशताब का अपने बंदू बेल मंदीर में बंती है बहुत शुद्ध है क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है दाम भी किफायत है वो भी यहां सेल्स काउंटर पे अलग से रखे गए है तो जिनको भी चाहिए वो उसका लाभ उठा सकते है भुपेंद्र भाई के स्वरुती में आठ नौ और दस एप्रिल मियाने की कल से आठ नौ और दस तीन दिन हरोज शाम को पांच से साथ पाराण का आयोजन किया है अमारे पवई से संद वहने वा जाएंगे और कांदीवली में उनका वेस्ट में जो इनका घर है एट सी एट लिजज़ सोसाइटी दानु करवाडी वहां बहुत फेमस है दा माले पे है जिनको भी आजु बाजु नजिक में जाना है वो पाराण में लाब लेना है तो वो जा सकते है आठ नौ दस शाम को पाच से साथ और चवदर तारीक को त्रेवदर्शी की महापुजा सुबह साड़े नौ से ग्यारा बीच यहां रखी गई है तो जो भी जिनको भी आना है वो आ सकते है बसकी व्यवस्ता भी आज के लिए वेस्टर्न सबब में जाने के लिए बसकी व्यवस्ता भी की गई है और एक खास अहम एनौंस्मेंट यह है कि बंदू बैलोडी शेताबदी में शिकागो जाने के लिए यहां से तो सब आयोजन होई रहा है जो भी भक्तर डाइरेक्ट जाने वाले है अपनी और से खुदी फ्लाइट की टिकीट बूग करके अपने सबी कानवार जो खुद करने वाले है और वो जहां पहुंचने वाले है तो उसके लिए काकाजी.org जो हमारी वेट साइड है उसके उपर शिकागो में जो यह फंक् अपना नाम पूरा सब फूल डिटेल्स उसके उपर आपको मिलेगी तो जितना जल्दी हो सके उतना आप जल्दी से जो भी डाइरेक्ट जाने वाले है वो वो लिंक पर अपनी सबी डिटेल अपलोड कर ले जिससे कि आप जो जाए तो उस तर तबी एंड मोंके पर इनको कोई भी तकलिफ नाओ और आपको भी आपकी व्योस्ता में सब पूरी सुविदा मिल सके इसके लिए तो डायरेक्ट जाने वाले है उनके लिए खास प्रातना है काकाजी.org ओ लिंक पर अपना पूरी डिटेल्स अपलोड कर ले कुझे बाफु से प्रातना है हमें प्रातिपम् नेयं स्री पुरिशो तबं मुनि रहे वेदादे केर्थ्यमिवो तन्मुलाक्सरयुक्तमे वसह जानन्दाम् चवंदेशदाम् जेनी अम्रुतवानितो वहरेही साक्सात्महिमारुपे जेनी ब्रह्मस्तिती अहोलिनकरे सुभाव्ययक्षरपदे सरनागतनिय अल्पजीव सहुना स्रेयार्सत्तत पर रहे काकास्नेहलसिंदुदीव विभुने ऐयो तो वंदन करे सजान्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द कि एक बात बतानी है यह हमारा सत्सग है काका जी ने आत्मियता के गंगोत्री भाई और कि तारदेव को अक्षर धाम का तखत बोला तखत मतलब सिहासन के जहां महाराज बिराजबान होते हैं तो कि वो इस गंगोत्री में हम भरत बाई वसी बाई राजु बाई दुसरे राजु बाई अरक्चन बाई अरुन बाई सब पुले हुए है तो आज वो आत्मियता वो आत्मियता से इतना ससंका उठाव आया है बस मराठी में कहावत है पहले पैटोबा नंतर विठोबा पहले पोटोबा नंतर विठोबा आज दुनिया में कि सबको को प्रोब्लेम है लेकि अपने दिल की बाहत करोडों रुपी रखने की जगा मिलती है लेकिन अपने दिल की बात कहां खोल के बोले है अपनी उल्जन किसको बताए है और उसका कौन सोल्यूशन दे तो इसके लिए बगवान ये गुनातिस संद की परंपरा चलाई है और इसकी वजह से और काका जी ने जो सुरदबाव आत्मियता निर्दोस बुद्धी का ससंक कराया पहले के जमाने में जो ससंक था तब त्याग जनान वहिराग्य उसको हम बड़पन सबस्ते थे अभी अभी जबाना ये नहीं रहा के हमारा दे इतना कोई कस्ट उठा सक हमारा बोड़ी अपना चाइनीज बे तो ही जेसा हो गया है क्या हम एक साथ में दस उपास करें के तो गिर जाएंगे हमारे लुकेमिया हो जाएगा तो ऐसे आज हमको जो तब करना है है हमारी बुद्धी सतेज हो गई है तो काका जी ने एक सब्द दिया हमें बुद्धी से सबका गून देना है मन से बापा ने बुला सबका भला इचना है हां मन बुद्धी चितमे प्रभू का चिंत्वन करेगा हमारी कोई प्रकृती हम अपने आप नहीं बजल सकते है लेकिन जितना प्रभू का मनंचिंतन करेगे और जितना उसके चिंद चरीतर चेश्टा का ध्यान करेगे हमारा मन नीरिविकल्प हो जाएगा सांत हो जाएगा और अहम तो छोड़ना है कौन बताएगा लेकिन हमको बगवान साथ में बिला के एक दुसरे से टक्रा के हमारे अहम को भी विसर्जित करता है तो यहां इत प्रेक्टिकल लाइव लेबोरेटरी है का वहां बगवान उपस्तित होते है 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 यह हीज़वर डेमोनस्टेटर एड़ एड़ अलसो पी यह अलसो गिविग अस है है अच्छानक उसको हाट इटेक आया लेकिन कैसे दिन आया जो दिन वह स्वधाम पदारे वो दिन तीन अप्रिल महराज का ती तारिक के इसाफ से प्रागटी दिन था और उसकी तो तरयो दसी आती है तब राम नुमी है है और है उसका फिनरल भी एका दसी के दिन हुआ तो उसकी आत्मा कितनी धन्य हो गई है आज मैं उसका भाई होते जाते भी मैं कल जा रहा हूं क्योंकि मुझे मालूम है उसके फैमिली के अंदर सबको महराज का बल है कि जो भी हुआ है प्रभु की मर्जी से हुआ है एक दिन तो हमें सबको जाना है ऐसी है ऐसा बल और नहीं था लेकिन एक सुरदभाव कैसा था तो इतने सारे भक्त लोग पहुच गए है और हमारे हमारे मिलन भाई ने नहीं जगा लिया है तो अभी वो तो रहने को नहीं गए लेकिन वां पडोस था पडोसी था वो स्टेशन के दजिक्ते जहां वो कांदी वाली प्लैटफ तो वो भाई पचास हजार रुपिया लेके स्टेशन पे अपने बेटे को बेद दिया और खुद चलके गए कि तू जा तू जा मैं आता हूं क्या हुआ है क्या कुछ जब कुछ भी हो ऑस्पिटल में ले जा देखो यह सुरदभाव बोलते हैं ऐसा सुरदभाव और ऐसी म मैत्री भाव हां तो आज अमको कोछ मालूम नहीं पड़ा है क्या है तो यह ससंग की एक करामत है गुनातान गुनातान स्वामी खुद बोलते हैं त्याग वहिराग्य क्या करना है वो तो त्याग की और अखड़ वहिराग्य की मुर्ति लेकिन बगवान के भक्त के साथ आत तो यह सच्चा सशंगे और वही सशंग में हमारा पुन्य कितना जमा हो जाएगा कि हमारा डेविड वेलेंस खतब हो जाएगा हमारे जीवन में एक शांती कि लहर प्रसर जाएगी हमारे स्वभाव भी कहां गिस्के निकल जाएगे वो तब त्याग योग वरत जाधन से न तो भक्त का भक्त हूं है तो हमें भक्त का भक्त बनना है और इसके लिए हरी प्रसाद स्वामी ने ये बात को दोहराते हुए बोला है कि हमें दासानु दास बनना है तो किसी का उगुर्द लोना की बात ही कहा रही इतना ही हम कर सके है तो हमारे जीवन में एक सत्यूग प् आप कितना भी कल्यूग हो लेकिन हमारे जीवन में ये प्रभू की अभीप्राए की भक्ति करेंगे तो अखन्ड सत्यूग रहेगा, अखन्ड आनंद रहेगा, अखन्ड बल रहेगा, अखन्ड समाधान मिलेगा, और आज वसी भाई ने जो मंत्रा की बात करी, इस तरह से मंत का जाप करेंगे, तो हमको अपरोक्स अनुभूति हो जाएगी, कि जहां मैं हूँ, वहां प्रभू मेरे साथ है, प्रभू मेरे डाले, God is within and not without, लेकिन वो अनुभूति करो, काका जी बोलते थे, तो ये अनुभूति करने के लिए, इस स्वामिनान जहनती आ रही है, तो हम अज दिख्टी करें, महरादिय हिसा भी बोला, कि मेरी मुर्ति, साइद मेरी मुर्ति याद ना आवे, लेकिन आप दिल से, सच्चे भाव से, महिमापुर्वक केवल स्वामिनारा आए, तो अभी मेरी मुर्ति से, मेरा मंत्र महान है, ऐसा वर्दान देने वाले प्रभू मि आज उसकी, आज वसी भाई का उस्सा में ने देखा, तो इतना आनन्द आ गया, कि काका जी ने मुझे भी बहुत बोलते थे, कि तुम स्वामिनान मंत्र सिद्ध कर लो, बस क्या, फिर लिव डेंजरसली, स्वामिनान मंत्र सिद्ध कर लो, उसमें तो कोई है, एह नहीं है, आज हमारे हम इतने बड़े, हमारे सबसे बड़े भाई, यह हरक्षंद भाई है, इस 76, लेकिन सारे दीन या बेठ के, इतना मंत्र लिखते ही रहते हैं, जो भी भक्त आते हैं, उसकी बाद भी सुनते हैं, उसको गाइडनस भी देते हैं, अमारी प्रोपर्टी का ध्यान भ ग्रेटेस आलके मही ने देखा हैं, हमारे भुपेंदर भाई को भी देखा हैं, वो प्रेम का भुखा आदमी था, वो सब भक्तों के पांस बुझ जाता था, तो आज उसके लिए बहुत बड़ी संख्या में भक्तों यह संत लोग आजर रहें, तो आज हमको पूर्ण खात हैं, क्यों प्रभु के चर्णों में बेठा हैं, ऐसा हमारा सब का कल्यान, महराद ने बुला है, कि अंतकाल आएगा, यदि आपने मेरी आगना का पालन किया है, अंतकाल मेरी निष्टा है, तो मैं लेने को आएगा, काल कर्म माया का अधिकार नहीं है, प्रारब्द का भी अधिकार नहीं है, महीं आपकी प्लेस्मेंट करूँगा, ऐसे वर्दान देने वाले, मेरा हरी भक्त अनवस्तर से कभी दुखी नहीं होगा, और स्वभाव की गांड चोड़ दे के लिए, उसने ऐसे संत दे दिये, बरद बाय, वर्सी भाय, राजु बाय जीसे क्या, कि इ एक प्रभु की जलग का, एक सांती का, एक ट्रेंक्विलिटी का, एक ब्लिस कॉंशेस्नेस का, हमारे जीवन में अनुबो हो जाएगा, ये महाराज, ये स्वामी, ऐसी कृपा, हां, सब के बर बरसाना, हां, जो जो भायों ने अमको साहनु भूती देने के लिए है, सब को करता हूं, सब को दन्यवाद देता हूं, कि आपने काका जी का संपसुरदैभाव एकता का, आत्मभुद्धि पृति का, है मेसेज को व्यापक बनाया, जाजान स्वामी महराज की जे, जाजान स्वामी महराज की जे, एक दो खास सुचना इसरा सुनली जिये, हमारे उनका एक छोटा पाकिट है उसमें पैसे भी है और खास तो उनके घर की चावी है वो जब शामकों यहां आए तो वो शायद मंदिर में उपर वो कहीं गिर गया है अगर किसी के हाथ में आया हो